Hello friend, इस video में मैं आपको SIP के 5 फ़ायदे बताने जा रहा हूं कि इस SIP के ज़रिए इन्वेस्टमेंट करके क्या 5 फ़ायदे आपको हो सकते हैं। तो क्योंकि SIP में आप जो है एक छोटा अमाउंट होता है जिसको आप रेगुलर इन्वेस्ट करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए या भी जो भी अवधि आपने चुनी है, तो एक निश्चित अमाउंट एक सर्टेन पीरियड के लिए आप कंटिन्यू इन्वेस्ट करते हैं SIP में। तो चलिए अब इसके बेनिफिट देखते हैं। तो अगर हम पहला बेनिफिट देखें इसका, तो वो है you can start early. जी हाँ, SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको वेट नहीं करना है कि आपके पास अगर एक लमसम अमाउंट है तभी आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकेंगे या एक लंबा कॉर्पस, बड़ा कॉर्पस आपको ढूंढना है। अगर आप छोटा सा अमाउंट भी है, आजकल 100, 500, 1000 इस तरह से भी SIP start हो जाती हैं म्यूचुअल फंड्स में और भी अन्य जो इन्वेस्टमेंट टूल्स हैं, तो आप जो है यहाँ पर SIP के जरिए जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जल्द से जल्द स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके पास अभी एक छोटा अमाउंट है तो उस छोटे अमाउंट को भी आप रेगुलरली इन्वेस्ट करके एक बड़ा कॉर्पस या वेल्थ क्रिएशन कर सकते हैं SIP के जरिए। तो एक फ़ायदा होता है कि आपको वेट नहीं करना है कि आप एक बड़ा लमसम अमाउंट लाएं तभी आप इन्वेस्ट करेंगे। आप एक छोटे छोटे इन्वेस्ट जो अमाउंट है उसको भी इन्वेस्ट करके SIP के थ्रू एक बड़ी वेल्थ क्रिएशन। दूसरे इसके फ़ायदे की तरफ, तो वो है you can beat the volatility. जी हाँ, मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव होते रहते हैं। अगर आप इक्विटी मार्केट में देखें और उसमें इन्वेस्ट करते हैं, अगर इक्विटी बेस्ड आपका इन्वेस्टमेंट है, तो यहाँ पर जो है ये तय करना मुश्किल है कि कब मार्केट ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा। और काफ़ी ज़्यादा जो शॉर्ट टर्म में जो मार्केट ड्राइव करता है वो न्यूज़ बेस्ड होता है। जैसे कि अभी काफ़ी ज़्यादा मार्केट गिरावट देख रहा है क्योंकि जो रशिया एंड यूक्रेन का जो यहाँ पर मसला चल रहा है, तो इस तरह के जो शॉर्ट टर्म जो रहते हैं वो न्यूज़ बेस्ड ड्रिवन होते हैं। और जब ये फेज़ एक बार निकल जाता है तो आप जो है यहाँ से एक अच्छे फेज़ की तरफ मार्केट चला जाता है। तो ये फेज़ निकालने के लिए अगर आप SIP के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपका एक छोटा अमाउंट रेगुलरली इन्वेस्टमेंट होता रहता है। और आपने क्योंकि एक निश्चित टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो उस जो वोलेटिलिटी का फेज़ है वो बहुत आसानी से आप निकल कर चले जाते हैं। और लॉन्ग टर्म का क्योंकि आपका जो है SIP का गोल रहता है तो वहाँ पर आपको एक अच्छा जो है वेल्थ क्रिएशन मिल जाता है। तो आप वोलेटिलिटी को भी बहुत आसानी से झेल जाते हैं अगर आप SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट तो वो है लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन।
तीसरा हम देखेंगे।
जी हाँ, अब यहाँ पर देखिए, अगर आप वेट करेंगे कि आपके पास बहुत बड़ा कॉर्पस आ जाए तभी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ऐसा नहीं है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि SIP के थ्रू आप जो है छोटा छोटा अमाउंट भी अगर इन्वेस्ट करते हैं एक लंबे समय के लिए, तो उस लंबे समय यानी कि एक लॉन्ग टर्म में जाके आपके पास एक बहुत बड़ा कॉर्पस जनरेट हो जाता है उस छोटे छोटे जो है इन्वेस्टमेंट जो SIP की आपने की है उसके ज़रिए, और फिर वो एक अच्छी खासी जो है वेल्थ क्रिएशन हो जाती है लॉन्ग टर्म में आपके पास, और आपको पता भी नहीं चलेगा। जैसे कि अगर आपने 3 साल या 5 साल की इस तरह की SIP कर ली है बहुत छोटे छोटे अमाउंट की भी, तो वो आगे चलकर एक बहुत बड़ा कॉर्पस बन जाता है। तो लॉन्ग टर्म में आप एक अच्छी वेल्थ क्रिएशन कर सकते हैं अगर आप कंटिन्यू SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट। चौथा बेनिफिट है रुपी कॉस्ट एवरेजिंग। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि मार्केट में उतार और चढ़ाव आते रहते हैं, और अगर आप इक्विटी मार्केट में देखें तो सबसे अच्छा टाइम होता है कि अगर आप किसी स्टॉक को नीचे के प्राइस पे खरीदें और फिर उसे ऊपर पे बेचें। बट इस प्राइस को प्रेडिक्ट करना आसान नहीं है और लगभग किसी को भी नहीं पता होता है कि क्या बॉटम बनाएगा मार्केट। मगर अगर आप SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अगर मार्केट नीचे की ओर गिर रहा है तब आप ज़्यादा यूनिट जो है बाय करते हैं, और अगर मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है तो आप उसी SIP में यानी उतने इन्वेस्टमेंट अमाउंट में कम यूनिट बाय करते रहते हैं और गिरे प्राइस पे आप ज़्यादा बाय कर लेते हैं। तो सिंपल ये वही हो जाता है कि अगर आप मार्केट गिर रहा है तो आप जो है इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, और अगर ऊपर तरफ जा रहा है तो आप कम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो सिंपल वही होता है, अगर मार्केट ऊपर तक जाता जाता है तो आपको जो है यूनिट्स कम अलॉट होती हैं, और अगर मार्केट गिरता है तो आपको, और लो प्राइस पे अगर आपकी SIP जाती है उस टाइम तो आपको जो है ज़्यादा यूनिट्स मिलती हैं। तो इस तरह से जो है एक एवरेज आ जाता है आपका, और जो यूनिट का प्राइस होता है वो एक एवरेज प्राइस पे चलता रहता है, उसी को कहते हैं रुपी कॉस्ट एवरेजिंग। तो ये आपको जो है यहाँ पर एक बेनिफिट मिलता है।
पांचवा बेनिफिट देखें।
तो you can beat the inflation. देखिए, पहले के जो इन्वेस्टमेंट किया करते थे ज़्यादातर लोग जो है फिक्स्ड डिपॉजिट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, बट अब क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर SIP के जरिए इक्विटी में भी इन्वेस्टमेंट करने लगे हैं, और अगर आप एक लॉन्ग टर्म पे जाते हैं तो इक्विटी का जो रिटर्न होता है वो इन्फ्लेशन को बीट कर देता है लगभग। और अगर आप वहीं पे जो फिक्स्ड रिटर्न देने वाले आप देखेंगे जो भी इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन है आपके पास, लाइक PPF या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट, इनका जो इंटरेस्ट होता है या फिर कहें इन पर जो रिटर्न मिलता है आपको, उसके जरिए उससे आप जो है इन्फ्लेशन को बीट नहीं कर पाएंगे और एक जो है कंफर्टेबल लाइफ आगे जो है आपको सेम लाइफ स्टाइल मेंटेन करने में दिक्कत आ सकती है। बट अगर आप वही SIP के थ्रू इक्विटी में इन्वेस्ट करते हैं लंबे समय के लिए तो आपका जो है एक एवरेज रिटर्न जो है वो डेफिनेटली आसानी से आपकी जो इन्फ्लेशन है उसको बीट कर देता है। तो ये थे 5 फ़ायदे जो कि SIP के जरिए इन्वेस्टमेंट करने पर आपको मिलते हैं। तो आप अपने एनालिसिस से या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से जल्द से जल्द एडवाइस लेकर SIP चालू कर सकते हैं। आशा करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.